शिशिर, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री ये जो Garware Metro Station है वहां पे वो पहुंच चुके हैं और वहां पे तमाम जो अधिकारी हैं वो भी वहां मौजूद हैं और प्रधानमंत्री ये अब है। ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण तस्वीरें जिसका कि मैं जिक्र कर रहा था, Pune Metro Rail Project, उसका प्रधानमंत्री ने अनावरण कर दिया है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये आज का दिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिहाज से। और शिशिर, ये मेट्रोची गति पुण्याची प्रगति, ये साफ तौर पर लिखा है कि मेट्रो की गति और पुणे की प्रगति।
बिल्कुल, ये टैगलाइन हालांकि जो की है, ये जिस प्रकार से महाराष्ट्र रेल कॉर्पोरेशन ने इसकी पूरी बुनियाद रखी है और जिस प्रकार से इसका रूट का चयन किया गया है, जैसे मैंने पहले कहा कि जिस रूट से, मतलब जिस जगह से मेट्रो गुजरेगी वो काफी है, तो ऐसे में जहां पर पहले घंटों लगते थे अब कुछ मिनटों में वो पूरा प्रवास जो है यात्री कर पाएंगे। तो इसीलिए वो टैगलाइन वहां पर दी गई। इस प्रकार से मेट्रो की गति, प्रगति आने वाले समय में देख पाएंगे। क्योंकि इस वक्त प्रधानमंत्री Garware Metro Station पर इस वक्त जो यहाँ पर है, यहाँ पर एक प्रदर्शनी लगाई गई है। उस प्रदर्शनी के बारे में अगर कहें तो जिस प्रकार से ये रूट कहाँ कहाँ से गुजरेगा, इसके बारे में जो है एक मॉडल आसान और समझने के लिए जो लोग यहाँ पर आए आप कौन से रूट से जो है ये ट्रेन गुजरेगी।
और
बिल्कुल, जहाँ दो फेज में अगर बात
शिशिर शिशिर ये ये जो प्रधानमंत्री अवलोकन कर रहे हैं इस पूरे Exhibition का, जिसमें कि मेट्रो रेल की पूरी जो आ, जाल है पुणे शहर की, उसका वो अवलोकन करें। कुछ अगर आप बता सकें कि आप फेज वन बता रहे थे और फेज टू, मुझे लगता है कि ये फेज टू में कौन कौन से स्टेशन बनेंगे उसके बारे में ये सारी चीजें होंगी।
बिल्कुल बिल्कुल, हालांकि जैसा मैंने पहले कहा कि फेज वन और फेज टू
जी
पूरा मेट्रो का शॉट और दो विभिन्न तो एक स्वारगेट और दूसरा जो है पिंपरी चिंचवड़, इनको जो
हम्म
वही दूसरी तरफ की बात करें तो रामवाड़ी से लेके वाराणसी का जो इलाका है, यहाँ पर भी एक जो रूट बनाया गया है।
जी।
तो ये जो है अभी फिलहाल कार्यरत है।
जी
तो आज के रूट पर जो है काम किया गया, तकरीबन
जी शिशिर
परियोजना है आज।
शिशिर, आपकी आवाज ठीक तरीके से नहीं पहुंच पा रही है। हम ये तस्वीरें लोगों को दिखा रहे हैं कि किस तरह से प्रधानमंत्री जो इस प्रदर्शनी का देख रहे हैं। और जैसा कि इस पूरी परियोजना के बारे में आपको हम जानकारी दें, ये पूरी परियोजना जैसे हमने आपको बताया कि इसकी आधारशिला 24 दिसंबर 2016 को प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा ही रखी गई थी, 24 दिसंबर 2016 को। और प्रधानमंत्री ये जो कुल 32.2 किलोमीटर की ये कुल परियोजना है, उसमें 12 किलोमीटर खंड का प्रधानमंत्री आज वो उद्घाटन कर रहे हैं। 32.2 किलोमीटर से 12 किलोमीटर के का जो खंड है उसका प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया। और इस पूरी परियोजना पर अगर बात की जाए तो 11,400 करोड़ रुपए से भी अधिक की लागत आई है। प्रधानमंत्री आज यहाँ पे पहुंचे हुए हैं, अब वो राइड भी करेंगे जैसा कि बताया जा रहा है हमें। और इस वक्त वो Garware Metro Station पर हैं और इस वक्त वो वहां पर प्रदर्शनी का वो उद्घाटन और वो निरीक्षण भी कर रहे हैं। और उसके बाद प्रधानमंत्री यहां से Garware Metro Station से Anandnagar Metro Station तक मेट्रो की सवारी भी करने वाले हैं। तो शिशिर, जैसा कि हम बता रहे हैं कि कुल 11,400 करोड़ रुपए से भी अधिक की लागत आई है और कुल जो लंबाई है वो 32.2 किलोमीटर की होगी, जिसमें कि आज 12 किलोमीटर खंड का प्रधानमंत्री उद्घाटन उन्होंने किया है।
बिल्कुल बिल्कुल असीम, सबसे पहले बताया कि प्रधानमंत्री इस वक्त जो है मेट्रो का टिकट ले रहे हैं, क्योंकि हमने पहले कहा कि प्रधानमंत्री जो है मेट्रो से यात्रा करेंगे, तो Garware स्टेशन से लेकर जो है Anandnagar Metro Station तक यात्रा करेंगे, तो इसलिए उससे पहले हम देख
ओके। सामान्यतया शिशिर, सामान्यतया हम लोगों का जो एक्सपीरियंस रहा है दिल्ली मेट्रो की बात की जाए, हम यहाँ टोकन लेते हैं, लेकिन ये एक नए तरह का टिकट की जो व्यवस्था है वो देखिए, प्रधानमंत्री एक ऐप के थ्रू डिजिटली वो Pune Metro में सफर करने के लिए जो टोकन लिया जाता है, प्रधानमंत्री उसको डिजिटली यहाँ पे ले रहे हैं इस ऐप के जरिए। मेरे ख्याल से उस ऐप के जरिए उस टिकट लेने का काम पूरा होगा और फिर वो मेट्रो की सवारी कर पाएंगे। सामान्यतया ये उनको उसके एवज में एक जो पावती है वो दिया जा रहा है। और खासकर अगर दिल्ली मेट्रो की बात की जाए, हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है, हम जब उसमें जाते हैं तो या तो मेट्रो कार्ड के जरिए या फिर आपको एक टोकन लेना पड़ता है। यहाँ पे प्रधानमंत्री ने खुद टिकट लेके डिजिटली ऐप के जरिए उन्होंने एक टिकट लिया है Pune Metro में सफर करने के लिए। और ये आप तस्वीरें देख सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण पुणे के लिए आज का दिन, वहां के पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए, पब्लिक मोबिलिटी के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिहाज से महत्वपूर्ण ये दिन। और ये वहां पे जो मौजूद मीडिया उनको दिखाते हुए कि किस तरह से उन्होंने टिकट लिया है और वो उस टिकट के जरिए अब वो उस Pune Metro में सवार होंगे जिसका कि प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया। और जैसा कि हमने कहा कि कुल लागत जो आई वो 11,400 करोड़ रुपए से भी अधिक की लागत आई है उस Pune Metro को बनाने में। कुल लंबाई जो होगी, स्ट्रेच जो होगी वो 32 किलोमीटर से अधिक की ये इसकी लंबाई होगी Pune Metro की, जिसमें कि आज 12 किलोमीटर का जो खंड है उसका प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया। और पुणे में जो पहले चरण फर्स्ट फेज में पीसीएमसी से स्वारगेट और वनाज से रामवाड़ी, इस दो रूट पर मेट्रो दौड़ेगी।
और फर्स्ट फेज में आप याद रखिए पुणे में यहाँ पे फर्स्ट फेज में पीसीएमसी से स्वारगेट और वनाज से रामवाड़ी, इन दो रूटों पर मेट्रो चलेगी। पीसीएमसी से स्वारगेट तक की जो लंबाई है वो 11.4 किलोमीटर ये लंबा रूट है और इस रूट पर 14 स्टेशन होंगे। पीसीएमसी से स्वारगेट रूट पर शिवाजी नगर से स्वारगेट तक 6 किलोमीटर का जो रूट है वो अंडरग्राउंड होगा और इस रूट पर 5 स्टेशन पड़ेंगे। मुठा नदी के नीचे ये रूट बनाया गया, ये भी काफी महत्वपूर्ण है। और वनाज से रामवाड़ी पंद्रह साढ़े पंद्रह किलोमीटर से अधिक की दूरी, पंद्रह दशमलव सात किलोमीटर का जो रूट है वो पूरी तरह से एलिवेटेड है और इसमें कुल 16 स्टेशन होंगे। तो ये कुछ ब्रॉड जानकारी आपको कि किस तरह से ये आ, मेट्रो का प्रोजेक्ट बनाया गया है, इसमें कौन कौन से एलिवेटेड होगा, कौन सा आपका अंडरग्राउंड होगा। हरित संकल्प, ग्रीन इनिशिएटिव्स, और मुझे लगता है कि इस मेट्रो स्टेशन में और खासकर मेट्रो प्रोजेक्ट में किस तरह से सोलर एनर्जी का भी यूज किया गया है, रेन हार्वेस्टिंग का कैसे हम उसका यूज करें, बारिश के पानी को रीयूज करके उसका कैसे सदुपयोग किया जाए, जो सौर ऊर्जा है, सोलर एनर्जी है, उसका कैसे यूज किया जाए, इन तमाम चीजों का इन स्टेशनों पर ख्याल रखा गया है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बातें। और ये मैं देख पा रहा हूं कि कचरे से किस तरह से कंचन बनाने की कोशिश की गई। मुझे लगता है कि इस जो कचरे से कंचन बनाने की दिशा में इसमें भी कुछ ऐसे रिसाइकल करके चीजें बनाई होगी जिनका कि इस्तेमाल इन मेट्रो स्टेशनों के निर्माण में किया गया होगा। ये मेट्रो न सिर्फ मेट्रो बल्कि मेट्रो नियो, ये एक नए तरह का मेट्रो जिसमें कि सोलर एनर्जी है, रिसाइकिल की हुई चीजों का निर्माण इसमें इस्तेमाल किया गया है। वेस्ट टू वेल्थ, जिसका ये कॉन्सेप्ट प्रधानमंत्री कई बार कहते हैं कि हमें वेस्ट को, कचरे को कचरे के तौर पर नहीं, उसे कंचन के तौर पर, वेस्ट वेल्थ के तौर पर हमें उसको समझना चाहिए, उसका इस्तेमाल करना चाहिए। मेरे ख्याल से इन तमाम प्रोजेक्ट्स में भी इन बातों का ख्याल रखा गया होगा। Garware college, Garware metro station, आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री ने खुद टिकट खरीदा, डिजिटली खरीदा, ऐप के जरिए खरीदा और उसके बाद एलिवेटेड एक्सेलेटर के जरिए अब वो स्टेशन प्लेटफॉर्म पर वो की तरफ की तरफ जाते हुए और यहां से वो प्रधानमंत्री सफर करेंगे मेट्रो में बैठकर। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पुणे के पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिहाज से आज का दिन। और जैसे कि हम बता रहे हैं कि कुल लंबाई जो है वो इस पूरे प्रोजेक्ट में वो बत्तीस दशमलव दो किलोमीटर ये इसकी कुल लंबाई है, जिसमें कि आज 12 किलोमीटर खंड का वो प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया है। आप पीछे देख सकते हैं महाराष्ट्र के राज्यपाल भी मौजूद हैं, तमाम और जो वरिष्ठ अधिकारी हैं मेट्रो से जुड़े हुए वो यहाँ पे मौजूद, और ये उस कार्यक्रम स्थल पर प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं। बीजेपी के वरिष्ठ नेता, एनसीपी के वरिष्ठ नेता, तमाम लोग वहां पे मौजूद।
और बटन दबाकर प्रधानमंत्री ने इस पूरे प्रोजेक्ट का वो उद्घाटन कर रहे हैं। और ये देखिए, Pune Metro Rail Project का विधिवत उद्घाटन हो चुका है। प्रधानमंत्री ने अब वो हरी झंडी दिखाएंगे, यहां से अब मेट्रो जाएगी और सबसे पहले स्वारगेट और वनाज से रामवाड़ी दो रूट पर मेट्रो दौड़ेगी। हरी झंडी दिखाकर प्रधानमंत्री ने इस मेट्रो रेल को रवाना किया। वो खुद भी इसकी सवारी करने वाले हैं। और जैसा कि हमने आपको बताया कि पुणे शहर एक कॉस्मोपॉलिटन शहर है, यहाँ एक मिनी इंडिया का आप दर्शन कर सकते हैं। अब तक जो ट्रेडिशनल मोड थे ट्रांसपोर्ट के, बस की बात हो, ऑटोज की बात हो, उसके बाद ये एक नई दशा और दिशा दिखाने का काम करेगा पुणे जैसे शहर के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट। प्रधानमंत्री मेट्रो के अंदर प्रवेश कर चुके हैं और हम देख सकते हैं कि कुछ आम जो नागरिक हैं वो भी यहां मौजूद, उनके साथ प्रधानमंत्री गुफ्तगू करते हुए, उनके साथ बातचीत करते हुए। महाराष्ट्र का पुणे शहर और पुणे को महाराष्ट्र के मुंबई और नागपुर के बाद ये तीसरा शहर जहां की मेट्रो का निर्माण कार्य पूरा हुआ है। 12 किलोमीटर लंबे खंड का आज प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया, हरी झंडी दिखाई और अब वो खुद वो सवार हो चुके हैं। इस तरह से प्रधानमंत्री, हमने कई बार देखा है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट जब वो खुद बैठकर सवारी करते हैं, कहीं ना कहीं एक संदेश देने की भी कोशिश होती है कि आप भी प्रेरित हों प्रधानमंत्री से और आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का अधिक से अधिक प्रयोग करें, खासकर मेट्रो जैसी सुविधाओं का। वहां पर हम देख सकते हैं कुछ युवा लोग, लड़के लड़कियां मौजूद, उनके साथ प्रधानमंत्री बातचीत करते हुए उनका अनुभव वो जरूर वो शेयर कर रहे होंगे किस तरह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट जरूरी है, और वो लड़कियां भी बताएंगी किस तरह से अब उनके शहर में जब ये मेट्रो का काम पूरा हो गया है, मेट्रो चलेगी, तो किस तरह से उनके जीवन पर इसका प्रभाव पड़ेगा, किस तरह से सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा उनके जीवन पर। ये अब मेट्रो चल पड़ी है, महा मेट्रो। प्रधानमंत्री ने आज ये एक बहुत बड़ा तोहफा, बहुत बड़ा तोहफा आज पुणे के वासियों को दिया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi मेट्रो में सवार और स्वारगेट मेट्रो स्टेशन से ये ट्रेन चली और बहुत ही महत्वपूर्ण आज का दिन। उनके साथ कुछ खास लोग और कुछ बच्चे भी आप मौजूद हैं, उनके साथ प्रधानमंत्री गुफ्तगू करते हुए, उनके साथ बातचीत करते हुए। पहले चरण में जैसा कि हमने बताया कि प्रधानमंत्री वहां पे देखिए जो लोग आ, इस पूरे आप देख सकते हैं कि वहां पे मेरे ख्याल से स्कूल के बच्चे हैं जो कि अपने घर से अब तक जो एक ट्रेडिशनल जो साधन रहे हैं बसों के जरिए या बाकी प्राइवेट व्हीकल के जरिए जाते होंगे, अब उन बच्चों के जीवन में भी बदलाव आएगा। वो भी अपने घरों के आसपास बैठेंगे मेट्रो में और वो एक जगह से दूसरी जगह जा पाएंगे। बच्चे, दिव्यांग बच्चे भी उनमें शामिल हैं, वो भी आपसे कुछ देर पहले आपने देखा वो उनसे बातचीत कर रहे थे प्रधानमंत्री, और बच्चों के साथ उनका आप जानते हैं कि लगाव रहा है प्रधानमंत्री का। और जब भी प्रधानमंत्री, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि जब भी प्रधानमंत्री किसी भी शहर में मेट्रो का उद्घाटन करने जाते हैं, वो खुद भी उस मेट्रो में सवार होकर यात्रा करते हैं, वहां के लोगों के साथ बातचीत करते हैं, उनके अनुभवों को सुनते हैं, समझते हैं, अपने अपने बारे में जो अनुभव है उनको वो साझा करते हैं। ये इस वक्त आप देखिए प्रधानमंत्री के आसपास बच्चे मौजूद हैं और प्रधानमंत्री उनसे हाल उनसे उनका हालचाल सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, जान रहे हैं, उनके कंधों पे हाथ रखे। ये एक आप सोचिए किसी भी व्यक्ति के लिए कितना गौरव का ये पल होगा जब प्रधानमंत्री देश के, भारत जैसे देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi किसी व्यक्ति के कंधे पर हाथ देकर उनके साथ वो बात करें, उनके बगल में वो बच्चे बैठें, उनके उनकी पीठ थपथपाएं, उनके लिए कितना गौरव का पल रहा होगा। ये वो अपने जीवन में कभी नहीं भूलेंगे। देश के प्रधानमंत्री उनके साथ आम व्यक्ति की तरह मेट्रो में सवारी कर रहे हैं। आप देख सकते हैं बच्चियों को, लड़कियों को प्रणाम करते हुए, प्रधानमंत्री के साथ बातचीत करते हुए। और मुझे लगता है कि साफ तौर पर ये वो बच्चे हैं जो अब तक बसों के जरिए या पब्लिक प्राइवेट ट्रांसपोर्ट के जरिए अपने स्कूल कॉलेज की तरफ जाया करते होंगे, लेकिन अब अब वो बहुत ही कम पैसे में, बहुत ही कम वक्त में अब वो अपने स्कूल का सफर तय कर पाएंगे, कॉलेज तक पहुंच पाएंगे। और तमाम वो सारे बच्चे आप देख सकते हैं, वो स्कूल के बच्चे वहां पे मौजूद, दिव्यांग बच्चे भी मौजूद हैं, प्रधानमंत्री के साथ लगातार बातें कर रहे हैं, लड़कियां मौजूद हैं। और जिस भी शहर में, और जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया कि प्रधानमंत्री के इन बातों के बाद कि हर डिस्ट्रिक्ट, हर वो जिला एक एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है, एक आकांक्षी जिला है। हर वो जिला चाहता है देश का कि हमारे यहां भी पुणे की तरह, लखनऊ की तरह, बाकी शहरों की तरह यहां भी वो तमाम सुविधाएं हो जो कि दूसरे दूसरे बड़े शहरों में है। इसलिए भी उन आकांक्षी जिलों के जो लोग हैं उनके मन में भी ये सपना कि प्रधानमंत्री उनके शहर आएं और यहाँ भी मेट्रो की सौगात उन्हें दे पब्लिक ट्रांसपोर्ट के तौर पर। ये कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री इस बात को लेकर हमेशा एक प्रतिबद्ध रहे हैं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी एक आमूलचूल परिवर्तन हो। हम जानते हैं कि हम गैस बेस्ड इकोनॉमी की तरफ प्रधानमंत्री का एक सपना है कि हम फॉसिल फ्यूल से हम जितना दूर हो सकें और हम जो गैस बेस्ड इकोनॉमी है उसकी तरफ आगे बढ़ें। इलेक्ट्रिसिटी हम जानते हैं कि रिन्यूएबल जो सोर्सेज हैं हम उसकी तरफ जाएं। और जैसा कि हमने आपको दिखाया इस Garware Metro Station पर आपने देखा रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में भी बड़ी बड़ी बातें लिखी गई थी कि किस तरह से इस मेट्रो में 40% एनर्जी जो है वो सोलर एनर्जी के, के तौर पर लिया जाएगा, उसका यूज किया जाएगा। जो वेस्ट है उसको कैसे वेल्थ के तौर पर इस मेट्रो में भी हम आपको आगे बताएंगे किस तरह से उसका यूज किया जा गया है। वेस्ट टू वेल्थ की तरफ, कचरे से कंचन की तरफ आगे इसका भी इस्तेमाल किया गया है। और पब्लिक ट्रांसपोर्ट हम बार बार कह रहे हैं कि किसी भी शहर का पब्लिक ट्रांसपोर्ट, खासकर अगर मेट्रो की सेवा वहां पहुंच जाती है, बहुत ही आसान और बहुत ही आरामदायक सफर आप महसूस करते होंगे जो लोग भी मेट्रो में कभी कभी सफर किए हों। और ये आज प्रधानमंत्री जब सफर कर रहे हैं, ये 12 किलोमीटर का खंड है जिसका कि प्रधानमंत्री ने बटन दबाकर उसका उद्घाटन किया, हरी झंडी दिखाई प्रधानमंत्री ने। कुल लंबाई अगर जब ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा, अभी ये फेज वन का कंप्लीट हुआ है, फेज टू जब कंप्लीट हो जाएगा तो 32 किलोमीटर से भी अधिक की इसकी कुल लंबाई होगी। और इस पर यह भी कई महत्वपूर्ण ये बात, अब ये देखिए, अब ये मेट्रो Anandnagar Metro Station तक ये मेट्रो पहुंच चुकी है। Anandnagar Metro Station तक, स्वारगेट से Anandnagar Metro Station तक प्रधानमंत्री ने ये दूरी तय की, इसका सफर किया। तमाम जो अधिकारी हैं वो इसमें मौजूद, और प्रधानमंत्री उन तमाम बच्चों से सर पे हाथ रखते हुए, उनको आशीर्वाद देते हुए अब वो वहां से मेट्रो से उतर रहे हैं। तो इस तरह से आज का दिन और आज का ये पल बहुत ही महत्वपूर्ण महाराष्ट्र के लोगों के लिए, पुणे के लाखों बासिंदों के लिए कि अब उनके जीवन में मेट्रो की शुरुआत हो चुकी है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिहाज से आज का दिन काफी महत्वपूर्ण, जब उनकी डिपेंडेंसी बसों और बाकी जो प्राइवेट व्हीकल्स है उसके हटकर अब मेट्रो के जरिए अब वो एक जगह से दूसरी जगह उनकी मोबिलिटी संभव हो पाएगी। प्रधानमंत्री एस्केलेटर के जरिए अब मेट्रो से उतरकर नीचे की तरफ स्टेशन की तरफ आते हुए और ये 12 किलोमीटर खंड का प्रधानमंत्री ने आज ये उद्घाटन किया है। कुल अगर लागत की बात की जाए तो 11,400 करोड़ रुपए से अधिक की इसमें लागत आई है। Garware Metro Station से Anandnagar Metro Station तक का सफर प्रधानमंत्री ने पूरा किया। और किस तरह से जो खंड टू होगा, फेज टू होगा, उसमें कौन कौन से स्टेशन बनेंगे, क्या वो एलिवेटेड होंगे, क्या वो अंडरग्राउंड होंगे, इसका भी आपने देखा। Garware Metro Station पर वो वो प्रदर्शनी का वो उन्होंने अवलोकन किया, उन्होंने निरीक्षण किया और अब वो अपने अनुभव को साझा करते हुए आगंतुक पुस्तिका में प्रधानमंत्री अपने इस अनुभव को बयां करते हुए शब्दों के जरिए। मेट्रो में उनका सफर कैसा रहा, उन बातों को शब्दों के जरिए बयां करते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi आगंतुक पुस्तिका में। Anandnagar Metro Station की ये खास तस्वीरें। Garware Metro Station से प्रधानमंत्री चले थे और अब वो Anandnagar Metro Station तक पहुंच चुके हैं। और जैसा कि हमने कहा कि ये जो फर्स्ट फेज है उसमें पीसीएमसी से स्वारगेट और वनास से रामवाड़ी दो रूट पर मेट्रो चलेंगी, दौड़ेंगी। और शिशिर, हमने देखा कि और, और आप भी इन तस्वीरों के गवाह हैं किस तरह से प्रधानमंत्री Anandnagar Metro Station पर पहुंच चुके हैं। Garware Metro Station पर वो सवार हुए थे। उन्होंने जैसा कि आप भी कह रहे थे कि वो जब भी जाते हैं आम नागरिक जो बैठे होते हैं मेट्रो में उनसे वो बातचीत करते हैं। हमने देखा कि।